नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गेहूँ गुड़ की घुघरी। ये जो होती है ना, ये गेहूँ के, गेहूँ में से बनाई जाती है और गुड़ में से ये घुघरी इतनी बढ़िया होती है। ये राजस्थान का मीठा है जो खास करके सर्दियों में खाया जाता है, पर आप इसे किसी भी सीज़न में किसी भी वक्त बना सकते हैं। ये खाने में बहुत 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 ही टेस्टी, साथ ही साथ हेल्दी है। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए आपको एक बर्तन ले लेना है। इसके अंदर आपको डाल देनी एक कप गेहूँ। देखिए ये एक कप गेहूँ, मैंने गेहूँ को अच्छे से साफ़ कर लिया था। इसके अंदर हम पानी डाल देंगे। गेहूँ के ऊपर तक पानी हो जाना चाहिए और इसे हमें तकरीबन छः से सात घंटे भिगोने रखना है। तो एक बार इस तरह से मिक्स कर लेना और इसे ढककर छः से सात घंटे भिगोने रखना ताकि ये अच्छे से भिग जाए, अच्छे से बढ़िया हो जाए, फूल जाए। आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। मैंने इसे छः सात घंटे रखा था और आप देखिए कुछ इस तरह से हो गई है गेहूँ, अच्छे से भिग चुकी है। तो इसे अब हम कुकर में डाल देंगे और साथ ही साथ ना इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक गिलास जितना पानी। कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे हम दो से तीन विसल यानी कि दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। जैसे ही पक जाए गैस को बंद कर लेना और उसके बाद मैंने इसे एक बर्तन में निकाल लिया और आप देख सकते हैं अच्छे से गेहूँ पक गई है। मैं आपको देखिए चेक भी करके दिखा देती हूँ। देखिए कितनी बढ़िया गल गई है, अच्छे से पक गई है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा एक छोटा सा टुकड़ा सूखे नारियल को टुकड़ों में काट लिया। काजू और किशमिश ले लिए। काजू और किशमिश आपके ऊपर है, आप कितने लेते हैं। मैंने सात से आठ काजू और आधा कप जितनी किशमिश ली है। कढ़ाई में डाल दिया दो चम्मच घी। जैसे ही घी गर्म हो जाए ये ड्राई फ्रूट आपको डाल देना है। मैंने बादाम भी लिए थे पाँच से छः, उसे भी मैंने इस तरह से काट लिया है। ड्राई फ्रूट आपके ऊपर है, आप कितने लेते हैं। किशमिश फूल जाए, सारे ड्राई फ्रूट भून जाए, दो से तीन मिनट लगेंगे इसे भून लेना, फिर घी में से निकाल लेना। बचा हुआ जो घी है इसके अंदर एक चम्मच और घी डालना है। जैसे वो गर्म हो जाए तो ये एक कप गेहूँ पकी हुई डाल देनी है और इसे भूनना है लगभग इसी तरह से तकरीबन तीन से चार मिनट तक। इस तरह से बीच-बीच में मिक्स भी करते रहना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गए। तो इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप गुड़। ये गुड़ से मिठास आएगी इसमें। तो मैंने गुड़ को एकदम बारीक काट लिया था। गुड़ डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है इस तरह से और मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर देखिए सिर्फ मैंने इसके अंदर आधा कप ही पानी डालना है, उससे ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि गुड़ भी पानी छोड़ेगा इसलिए। अब लगातार चलाना है इस तरह से देखिए, इसे दो मिनट तक पकाना। दो मिनट के बाद ये भुने हुए ड्राई फ्रूट और नारियल डाल देना। इसे और अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसे ढककर, इस तरह से ढककर बिल्कुल धीमी आंच पर पकाना है लगभग चार से पाँच मिनट के लिए। तो लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और देखिए ये बनकर तैयार है। अब ये आप देख सकते हैं ये हल्का सा इस तरह से है, तो बस हमें ऐसा ही रखना है। ये गुड़ ऐसा ही होना चाहिए, इसे पूरा मत सुखाना।
तो बस अब थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच जितना, और अच्छे से मिला लेंगे। देखिए थोड़ा सा रस्सेदारी होता है, रस्से वाली होती है घुघरी, तो ऐसा ही रखना तैयार है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। बच्चे हो या बड़े, इसे सभी खाना पसंद करेंगे। तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं कैसी लगी रेसिपी। और हाँ, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.